किसान साथियों नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। किसान साथियों, मैं Amit Mahala, आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे, भगवान से कामना करते हैं, दुआ करते हैं, आप जहाँ भी रहें स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, आपके काम में दिन दुगनी रात चुगनी उन्नति हो, परम पिता परमेश्वर से हमारी यही कामना है। किसान साथियों, आज हम बात करेंगे OWDC का जो उपयोग है छिड़काव में और सिंचाई के साथ। आने वाली जो फसलें हमारी हैं, जैसे चना है, सरसों है, गेहूं है, मेथी है, जौ है, या अन्य कोई भी क्रॉप्स आप लगाते हैं, क्योंकि वेजिटेबल पर हम ऑलरेडी बात पहले कर चुके हैं। अब जो मुख्य रूप से फसल लगाएंगे उसके बारे में हम विस्तार से किसान साथियों बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले मैं कुछ सवाल जो हमारे हर रोज़ हमारे बीच में जो आ रहे हैं उसका रिप्लाई मैं एक बार आपको दे देता हूँ। सबसे ज़्यादा जो सवाल अब किए जा रहे हैं बीज उपचार के ऊपर, कि हम OWDC से बीज उपचार कैसे करें। साथियों, कोई भी बीज आपको लगाना है, आपने जैसे 200 लीटर में या 100 लीटर में वेस्ट डीकम्पोजर बना रखा है, बीज को किसी पोटले में आप बांधिए और उसके अंदर डबोइए, 2 या 3 मिनट आप उसको रखिए और बाहर निकालिए और छाँव में 1 से 1.5 घंटा सुखाने के बाद उसकी आप बुआई करवा सकते हैं। बिल्कुल आसान और सरल विधि है, कुछ भी आपको अन्य करने की कोई भी आवश्यकता साथियों नहीं है। दूसरा, जो भी फसल आप आगे लगाने वाले हैं, फसल लगाने से पहले जो भी साथी हैं, जिन साथियों ने अभी तक मिट्टी और पानी की जांच नहीं करवाई है, अब खेत खाली होने स्टार्ट हो गए हैं, तो वो मिट्टी और पानी के सैंपल अवश्य लें और किसी अपने नज़दीक की लैब में देने का काम करें, ताकि उनको भविष्य में आने वाली समस्याएं organic farming में वो ना आए। उनको ये पता चल सके कि आपकी ज़मीन का ऑर्गेनिक कार्बन और ज़मीन का पीएच मान क्या है और ज़मीन के अंदर किस किस न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी है, ताकि उसके अनुसार वो घोल साथी तैयार कर पाए। अब हम बात करेंगे कि OWDC का उपयोग हम किस तरह जो आगे हमारी फसल आएंगी या छोटी जो हमारी फसल है या मध्यम वर्ग के बीच की जो हिस्सा है, जैसे 2 से 3 महीने का है या 1 से 1.5 महीने का है या 3 से 4 महीने का है, उस दौरान OWDC का हम छिड़काव में और पानी के साथ डालने में किस तरह से उपयोग हम करें। सबसे पहले हम बात करेंगे पानी के साथ। पानी के साथ कहने का मतलब यह है कि कोई ड्रिप इरिगेशन करता है या फ्लड इरिगेशन करता है या फुहारा सिंचाई करता है। कोई भी क्रॉप्स अगर आपकी छोटी है, जैसे 1 से 1.5 महीना की कोई भी आपकी क्रॉप है, तो उसके अंदर OWDC की जो मात्रा आपको रखनी है 200 से 300 लीटर प्रति एक एकड़ आपको रखनी है। इस बात का विशेष रूप से आप साथियों ध्यान रखना है। ज़्यादा मात्रा का उपयोग आप ना करें, चाहे वो पानी के साथ ही क्यों ना देना हो, क्योंकि हमारे कुछ साथियों की काफ़ी कंप्लेंट हमारे बीच में आ चुकी है कि OWDC के अधिक मात्रा में उपयोग करने की वजह से फसल के अंदर पीलापन और फसल के जलने की काफ़ी जगह शिकायतें हमें साथियों मिली हैं। तो ऐसी गलती आप बिल्कुल कतई ना करें। जब आपकी फसल दो से तीन महीने के ऊपर की चली जाए तो आप उसके अंदर 300 से 400 लीटर प्रति एक एकड़ आप पानी के साथ में चलाने का साथियों काम कर सकते हैं। और जब आपकी फसल तीन महीने को क्रॉस कर जाए तब आप चाहे हज़ार लीटर प्रति एक एकड़ पानी के साथ में डालने का साथियों आप काम कर सकते हैं। मात्रा आपको हमने ड्रिप इरिगेशन हो या फील्ड इरिगेशन हो या फुहारा सिंचाई हो, जिस माध्यम से भी आप करते हैं इस मात्रा का विशेष ध्यान रखें। इसमें कुछ ज़्यादा कुछ कम हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरी हम बात करें छिड़काव की विधि में हम OWDC का उपयोग किस तरह से करें, उस विषय पर भी मैं थोड़ा सा प्रकाश आप लोगों के बीच में डालना चाहूँगा। जैसे कि अब हमारे कुछ साथी सरसों लगाने वाले हैं या चना लगाने वाले हैं, जैसे ही आपकी फसल का सही जमाव होता है, 20 से 25 दिन की आपकी फसल होती है और आपकी इच्छा होती है कि हम foliar spray waste waste decomposer या OWDC का हम उसके अंदर करें, तो उसमें हम मात्रा क्या रखें साथियों, उस समय आपको मात्रा 20% रखनी है। यानी 15 लीटर का जो स्प्रे का आपका पंप है उसके अंदर 3 लीटर आपको OWDC का घोल और बाकी पानी मिला के आपको छिड़काव करना है। यानी 10 लीटर के अंदर 3 लीटर वेस्ट डिकम्पोजर और 7 लीटर आपको पानी, यानी उसमें 1-2 लीटर ऊपर नीचे हो जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इससे ज़्यादा मात्रा आपको साथियों बिल्कुल कतई नहीं लेनी है। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। जब आपकी फसल डेढ़ महीने को क्रॉस कर जाए या ये कहें कि दो महीने को क्रॉस कर जाए, उस समय OWDC की जो मात्रा है वो आप 40% बढ़ा सकते हैं। यानी 10 लीटर का अगर किसी साथी का स्प्रे का पंप है तो उसके अंदर 4 लीटर OWDC और बाकी पानी मिला के साथियों छिड़काव कर सकते हैं। या 15 लीटर का जैसे भी आपका स्प्रे का पंप है उसके अंदर 40% आपको मिलाना है OWDC और 60% आपको मिलाना है पानी। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। जब आपकी फसल तीन महीने को क्रॉस कर जाए उस समय आप 50-50, तीन से चार महीने के बीच में 50-50, आधा पानी आधा OWDC का उपयोग साथियों आपको उसमें करना है। जब आपकी जब आपकी फसल चार महीने को क्रॉस कर जाए उस समय आपको 70% वेस्ट डिकम्पोजर और 30% पानी आपको मिलाना है। यानी मेरा कहने का मतलब यह है कि 100% फोलियर स्प्रे आपको कभी भी नहीं करना है। और फोलियर स्प्रे के अंदर हमेशा इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, घोल जो आपका है वो 20 से 25 दिन से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। इस बात का विशेष रूप से साथियों ध्यान रखना है। फिर भी किसी साथी का कोई सवाल रह जाए, कोई उसको समझ में ना आए किसी बात को, तो वो मेरे वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर केवल टू केवल व्हाट्सएप मैसेज करके पता कर सकते हैं। फ़ोन कॉल साथियों प्लीज़ ना करें। मैं हर बार आपसे इस बारे में रिक्वेस्ट साथियों आपसे बार बार कर चुका हूं, क्योंकि फ़ोन हर फ़ोन उठाना हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो व्हाट्सएप पर हम आपको अवश्य रिप्लाई देंगे, अवश्य उसकी जो भी जानकारी हमारे बीच में होगी वो ज़रूर हम आप लोगों के बीच में शेयर करने का साथियों काम करेंगे। एक महत्वपूर्ण सवाल बार बार हमारे बीच में आता है, क्या हम ओ का घोल छाँव में बनाना चाहिए या धूप में बनाना चाहिए। साथियों, इस समय जो टेम्परेचर है, इस समय जो तापमान है, वो बहुत धीरे धीरे कम होता जा रहा है, तो आप उसको खुले में बना सकते हैं। एक चीज़ का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है, बाहरी कोई चीज़ उस OWDC के घोल में ना गिरने पाए, इस बात का विशेष रूप से साथियों आपको ध्यान रखना है। अगला जो हम हमारा वीडियो जो आपके लोगों के बीच में आएगा वो हम बागवानी के ऊपर बात करेंगे और जिन साथियों को OWDC अभी तक नहीं मिला है वो साथी वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके अपना पता भेज के OWDC प्राप्त कर सकते हैं। तो इसी के साथ साथियों नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत।